कि यहां पर देखते हैं मुझेंग लूग एंकर टैक्व क्या होता है वह लोग यहां पर देख रहे हैं एक लिंग जैसा बनेगा और वह एक से दूसरे पेज़ तक हम लोगो लेकर जाएगा मतलब जैसे कि मान के चलो हम लोग कोई भी एक टेक्स्ट है जैसे मैं आप यह टेक्स लिखा हूं अगर मैं इस पर क्लिक करता हूं तो वह हमें दूसरे पेज़ पर लेकर जाए तो यह बलखो कोई भी लिंक देखते हैं मानके चलो और मैं इस और मैं इस यहां पर इपर मैं खूलता हूं Google ए यहां पर मैं लिखता हूं हॉच्टी अम्ल्स टीम्स अलब तो यहां पर हम लोग को जो क्लिक करने वालब option मिलता है इसको हम लोग बोलते हैं Link यहां पे Link कैसे करते हैं तो फिर यहां पे दूसरे पेश कर दिखा हूं तो यह साइट हम लोग यहां पर सर्च के हैं और यहां पर बहुत सारे लिंक्स हम लोगों को इस कि अब यही लिंक हम लोग कैसे बनाते लिए एक फैसे एक हम लोग कैसे जनरेट करते हैं वह भी यहां पर हम लोग देखेंगे अभी कि कैसे हम लोग उस लिंग को बनाते हैं उस लिंक के लिए हमड़ोग यहां पर यूज करते हैं एंखर टैग का एंकर टैग जो है वह एक है पर लिंक डिफाइन करता है जो कि उस है पर लिंक को एक पर छे दूसरे पेज में लिंक करता है इस एक अपर लेंग तूब द अधर वेब पेज अस वेल एस पाइल्स लोकेशन और अनी यूरल the href attribute is the most important attribute of the HTML HTML anchor and which links to destination page or URL is href जो हम attribute यहां पर यूस करेंगे उसमें हम लोग URL देते हैं अब यहां संटक्स हम लोग आते रिकट कैसे हम लोग यहां पर सिंटक्स देख रहे हैं यहां पर हम लोग लगेंगे एहां पर हम लोग लिक्टिब्यूट लगाएंगे एह मतलब होता है एंकर थीक है उसके बाद हम लोग ह्र इए एक लिए इसको बोलते हैं हम लोग है पर link reference वो बोला जाता है यहां पर हम लोग उसका खर देंगे यहां पर देखते हैं जो लिखते हैं इस एक्जाम्पल में यहां पर हम लिखा ए और उसके बाद लिखा है एक वल्टो सेकेंड डॉट स्जी एमल में second.html हमने पर लिखा और यहां पर हम लोग लिख लिए क्लिक फॉर सेकेंड पेज राइधिकर हमने क्या किया एंकर टैप को क्लोज कर वह से हम लोगैक इसको एक गर क ikiक्रियेट करते हैं कि कैसे हम लोग एक आपक्र लिंक करते हैं तो यहां पर मैं स्क्रीन को शेयर कर देता हूं और यहां पर देख रहे हैं इसको कॉपी कर लेता हूं ताकि हमारा थोड़ा सा समय बच जाए और यहां निव फाइल लेता हूं और मैं पेश्ट कर देता हूं ठीक है और यहां पे हम लोग लिखेंगे एंकर टैग अब यहां से सारा चीज हटा दे रहा हूं मैं यहां पर सिंपल सा मैं बॉड़ी टैग ही यूज करूंगा तो इस एस्टीमेल मैंने क्या लिया एक लिया एक लिए और मैंने टाइटल ले लिया और मैंने यहां पर टैक्स लिखेंए ऐनकर टैग यह भी एंकर टैग हो गया फिर उसकी बाद इस बॉड़ी के अंदर हमने यहां पर लिया एक्जामपल आप धेग अब मैं इसको रन करता हूं मैं यहां पर आता हूं यहां पर हम लोग फाइल दिख रहा है डबल प्लिक करूंगा तो यहां पर ओपन हो गया तो यह हमारा कोड है और यह हमारा आप पूट और तो यहां पर अभी हम लोग सिंपल में ही हम लोगने क्या की आंड जो कि यहां पर हमनोग और यहां पर रिखता हूं है मैं यहाँ पहले देता हूं यहां से यहां से एक लाइन का स्पेस हम लोगों मिल जाएगा और यहां पर हम लोगों दिख रहा है है क्लिक यह दिख रहे हैं मैं इसके माउस रखता हूं तो कोई भी स्क्रिक करण अब damit कुछ नहीं होगा अब इसमें क्लिक कर रहा हूं पुछ नहीं हो चालरा किसी लेकिन पूच्छी दूसरा से और यहां कछ अभी लोग देख रहे हैं कि यहां पे हमने लिख दिया है फिर भी यहां पे क्लिक करने से कुछ भी नहीं होगा इसका ऊंधीन करने से कुछ और ग्लेकर हम लोग को यहां पर इक या क्टिन को डेना जरूरी होता है वह एट्रिबूट कौन सा है एच रिफरेंस ठीक है एच रिफरेंस एट्रिब्यूट हम लोगों को देना कंबल सरी होता है तभी वह लिंक बनेगा और वहां से हम लोगों दूसरे पेज तक रिडिरेक्ट करके ले जाएगा तो मैं यहां पर एक एट्रिबूट करते हूं एक प्लू कलर में और यहां पर जैसी इसके पर माउस रिकेंगा हक यहांपर हैंड का सिंबॉल हम लोगों को मिल जाएगा जो करसर है एक हैंड का सिंबॉल में गौनवर्ट होता है ऑप मैं से क्लिक करता हूं हूं तो यह थे तेक बनावग गलर का ब्लिंक कर रहा है ठीक है लेकिन इसमें कोई भी हम लोग nursing अभी तक नहीं दो मैं लेकिन मैं हाँ यूज डिता हूं मैं आप़ लिखता हूं बॉर्डी एक टाइब एक फाइल है जो हमने यहां पर बनाया हुआ है यह कहां पर है डी के अंदर है html pgdca body tag.html यह पूरा हमारा फाइल है क्योंकि यह फाइल भी हमने इसी में रखा हुआ है तो हम लोग डायरेक्ट यहां पर फाइल लिख सकते हैं तो सबसे पहले वह इसी फोल्डर पर ही खोजेगा और मैं यहां पर आके रिफ्रेश्ट करता हूं रिफ्रेश्ट मैंने कर दिया ठीक है उसके बाद यहां पर आके मैं क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद क्या होगा जाता हूं ठीक है फिर वापस मैं इ फूल गया तो इस परकार से हम लोग यहां पर लिंक क्रिेट करते हैं नोग कितने भी चाहिए लिंक क्रियेट कर सकते हैं को इशू नहीं है ठीक है इसको कॉप्पी किया और यहां पूर मैं लिकता हूं लोग यहां पेर दुते हैं भी आटेग ठीक्ष भी यहां पर मैं लिखता हूं दूर्ग निकाल लेते हैं दूर्ग येनिवर्सिटी हां लोग है कि अध्रीक है कि मैं चाहता हूं कि यहां पर जो मैं लिखूं यहां पर मैं लिखता हूं एम चंद जातो लिए यूनिवर्सिटी तो यह लिंक बन जाए मैं चाहता हूं कि यह लिंक बन जाए और यहां पर मैं क्या करूंगा इस बॉडी टेख को मैं हटा दूंगा यहां पर मैं इसका यूरल पेश्ट कर दूंगा जब भी हम लोग कोई भी ऑनलाइन वेबसाइट का अगर यूरल हम लोग डालेंगे तो यहां पर टैक जो है वह बहुत अच्छे से काम करेंगा तो मैं यहां पर आकर रिफ्रेश्ट करता हूं और यहां पर हम लोग देख रहे हैं कि हम चंद यादव यूनिवर्सिटी टेक्स्ट आ कर है और यहां पर उसका कलर जो है ब्लू हो चुका है और उसके पर माउस में लेकर जात है तो बैक करता हूं और वापस यह से खोलता हूं फिर से खुल जाएगा तो जितने पार भी हम लोग चाहें इस प्रकार का अपने वेब पेज पे लिंक बना सकते हैं कोई भी फाइल का भी हम लोग बना सकते अगर मैं यहां पर आग देता हूं ठीक है यहां पर कोई भी फाइल का में दे रहा हूं ठीक मेरे पास एक कोई भी पीडियाफ फाइल होगी इस मानके चलो कि मैं यहां से कोई भी पीडियाफ फाइल मैं ले लेता हूं कि अधिक पीडियाफ फाइल में ले लेता हूं और जैसे मानके जड़ोगे अर्थडे वाला एक पीडियाफ फाइल मेरे पास रखा हुआ है कि मैं इसको कॉपी कर लेता हूं अपने हैस्टेमल पीजीडीस के वाले फोल्डर तो यहां पर देख सकते हैं कि आर्थडेश्ट का यहां पर हमारे पास एक पीडियाफ फाइल रखा हुआ है कि तो मैं इसका नाम थोड़ा चुटा कर देता हूं और देमें इस फाइल को मैं चाहता हूं कि अपने वेब पेज़ पे मैं लिंक कर दो तो मैं क्या करूंग दाउनलोड कि अर्थडेश्ट कर लेता हूं और यहां पर मैं क्या दोंगा उसको पाथ तोंगा कि मैं लिखूंगा यहां पर मैं डायरेक्ट वहां से इसका कि नेम को मैं कॉपी कर लेता हूं और यहां पर पेश्ट कर लेता हूं अर्थडेश्ट करता हूं तो यहां पर सकते हो डाउनलोड अर्थडेश्ट यहां पर देख रहा है और यहां पर जैसी में करता हूं ठीक है तो यह प्रकार से यहां पर क्या होगा एक पीडियोफ फाइल हम लोग लिंक कर लिए तो कोई भी फाइल हम लोग को लिंक कर सकते हैं ठीक है फाइल को लिंक कर सकते हैं लोकेशन को लिंक कर सकते हैं या कोई यूरल को लिंक कर सकते हैं या कोई दूसरे विट एंकर एक क्रेटिंग हाइपर लिंग विट एंकर है हम लोग यहां पर हाइपर लिंग क्रिएट कर रहे हैं अगर कोई भी वेब पेज में हाइपर लिंक नहीं होता है तो उसकी कॉलिटी उतनी खास नहीं होती क्योंकि वह कोई ना कोई दूसरे से लिंक जरूर होता है ताकि हम लोगोँ ईजी रहें यहीं से दूसरा टेक स्वारेल टाइब करने की जरूबत नहीं हो गछивают सारा चीज एक मिलेगा और यहीं से हम लोग तो इस प्रकार से हम हम लोग hyperlink create कर सकते हैं और हम लोग एक बहुत अच्छा सा वेब साइट या फिर वेब पेज बहुत अच्छे सामकों डिसाइन कर सकते हैं कि बॉड़ी एट्रिब्यूट्स में हम लोग दो चीज देखे थे एलिंक और वी लिंक ठीक है मैं यहां पर लिखता हूं ए लिंक है एकवल टू मैं यहां पर देता हूं यल्लो कि एलिंक मतलब होता है एक्टिव लिंक ठीक है एलिंक में मैं देता हूं यह फिर चलो इसका मैं रेड कर देता हूं ठीक है और वी लिंक मैं देता हूं वी लिंक एक्वल टू मैं देता हूं ग्रीड ठीक है एक्टिव लिंक मतलब उसको क्लिक नहीं किया गया है और वी लिंक मतलब उसको एक बार क्लिक कर दिया गया है उस लिंक को विजिट कर लिया गया ठीक है मैं यहां पर रिफ्रेश करता हूं अब यहां पर हम लोग को द फिलहाल के लिए एंकर टैक को मैं दूसरे वेब ब्राउजर पर ओपन करता हूं इसको फायर फॉक्स में उपन कर रहा हूं तो यहां पर मैंने इसको फायर फॉक्स में उपन कर दिया है तो कभी-कभी यह जो है किसी सीच में काम नहीं करेगा इसको एक बार वापस इसी में उपन करता हूं थापी ठीक है ओके को करते हैं इन कोगनित ओना तो यहां पर हम लोग इसको एक बार एक दो बार क्लिक कर चुके हैं सेम इसको ठीक है मैं एक दूसरा लिंक क्रिएट करता हूं ठीक है प्रुश्या में समझ म नाया है तो यहां पर जो विजिकर लिंकर क्रीन धीत कर रहा है यहां पर एक दूसरा लिंकर करता कर दोके इसको क्रीन डॉट तो जे ती जी अब देख सकते हैं हम लोग की यह जो यहां पर दिख रहा है यह लिंक मैं इसको कर दिया हूं और एक्चुली जो यह वेब ब्राउजर यह हम लोग यहां पर देख सकते हैं अगर सब्सक्राइब एक लिए लिंक हम लोग यहां पर देख रहे हैं ठीक है नौट सपोर्टेडिन यह लेकिन वी लिंग जो है वो किसी-किसी ब्राउजर पर काम करता है तो यहां पर ग्रीन करता हूं तो यलो भी वह दिखेगा तो यलो में भी दिखेगा लेकिन यह वह रहा है वापस मैं इसको क्लिक करूंगा और बैक जाओंगा यह भी क्या हो जाएगा यलो में हो गया तो वी लिंक जो है फाइब करता है ठीक है और यह लिंक जो है वह काम नहीं करता है दो इस प्रकार से एस लिंक और बी लिंक जो है जो पूराने वेब ब्राउजर को उसके काम करें इसको एक बर इंटेरेंट प्लोरर करता हूं हो सकते हैं कि यह काम करें है लेकिन यह कर रहा है इसमें भी नहीं कर रहा है है ठीक है इसमें भी हम लोग देख लेते हैं एक नया है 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 इसमें काम नहीं कर रहा है इसमें नहीं कर तो नहीं है ठीक है जो सकते हुए अच्छे से काम कर रहा है लेकिन यह लिंक का जो कलर से काम नहीं तो दोनों है वे सपोर्ट थे एसीमल फाइब में सपोर्ट नहीं किये जाते हैं यहां पर के भी हम लोग पांचो की एक ने हम लोग देख लिए और साथ में हाँ पर हम लोग ने देखा एंकर टैक जिसे हम लोग हाइपर लिंक जनरेट कर सकते हैं